नमस्कार, मैं हूँ आपका स्वतंत्र फोटो जर्नलिस्ट Manoj Aligadi और मैं आपके बीच में लेकर आया हूँ समाचार पत्र की फोटोग्राफी की दुनिया के बेताज बादशाह श्री Manoj Chhabra जी, जो Lucknow मुख्यालय स्थित The_Times_of_India के कई दशकों से यहाँ पर जिम्मेदारियों को संभाल रहे हैं और वीवीआईपी तस्वीरें जो भी आप समाचार पत्रों में देख रहे हैं वो आपके ही सौजन्य से प्रकाशित होती है। सर, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
उत्तर प्रदेश के लोगों को फोटोग्राफी पर जो आजकल संकट महसूस कर रहे हैं, मोबाइल ने जो स्थान ले लिया है, उसके बारे में आपसे चर्चा करेंगे। क्या आप
मोबाइल से फ़ोटोग्राफ़र्स को ये तो है कि थोड़ी प्रॉब्लम तो हुई है, क्योंकि जब भी हम कोई भी मेनली उस जगह पे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है जिस जगह पर एक्सीडेंटल पोजीशन होती है। प्रोग्राम में तो चल जाता है, लेकिन अब जैसे किसी जगह पर आग लग गई है, तय बात है कि आग लगी है, आपको कोई बताएगा कि साहब उस एरिया के अंदर, उस मकान के अंदर आग लग गई है या उस बिल्डिंग में आग लग गई है, तो आप अपने घर से वहाँ पे पहुँचेंगे तब आपको फोटोग्राफ मिलेगी। अब उस समय क्या पोजीशन रही है ये तो कितनी देर में आप पहुँचे हैं, क्या करा है, फायर ब्रिगेड की गाड़ी पहुँची कि नहीं पहुँची, क्या स्थिति है। लेकिन वहाँ पे जो बंदा खड़ा हुआ है और जिसके हाथ में मोबाइल है वो तो उस समय ही फोटोग्राफ खींच लेता है। तो मोबाइल आने से एक फोटोग्राफर के लिए एक चुनौती तो हो ही गई है इस चीज़ की, बहुत बड़ी। लेकिन साथ में फोटोग्राफर को भी मोबाइल से ऑपरेट करना सीखना चाहिए और उसको भी थोड़ा सा एक्टिव उसी तरीके से होना चाहिए जिस तरीके से लोग एक्टिव हो रहे हैं मोबाइल से। और समय तो मोबाइल का ही आने वाला है धीरे धीरे। जिस तरीके से मोबाइल्स के अंदर कैमरे की पोजीशन आने लगी है, एप्पल के जो कैमरे हैं एप्पल मोबाइल के अंदर, वो बहुत ही बढ़िया कैमरे हैं और बहुत बढ़िया फोटोग्राफ आती है, बहुत बढ़िया वीडियो आती है। मतलब कि उसके अंदर आप वीडियो बनाते हैं तो वो शेक तक नहीं होती है। तो आपको नई जितनी भी चीज़ें आ रही है उसके साथ आपको जुड़ना पड़ेगा। किसी टाइम में ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी होती थी, हम आते थे घर पे डार्क रूम के अंदर फिल्म डेवलप करते थे, डेवलप करने के बाद प्रिंट बनाते थे, फिर फोटोग्राफ बनती थी, करीब एक डेढ़ घंटा लग जाता था उसके अंदर। उसके बाद कलर का ज़माना आया, कलर के अंदर फोटोग्राफी में भी ये होता था कि साहब पहले फिल्म डेवलप हो रही है, फिर हम बना के देते थे उसको, प्रिंट बनते थे, फिर ऑफिस जाते थे, फिर स्कैन होता था, फिर वो फोटोग्राफ छपने के लिए जाती थी। लेकिन अब सारी चीज़ें डिजिटल हो गई है, अब तो यहाँ तक कि कैमरे से ही आप डायरेक्ट फोटोग्राफ भेज सकते हैं, नए जो कैमरे आ रहे हैं। तो आपको उन सब चीज़ों से जुड़ना पड़ेगा और जूझना भी पड़ेगा।
जैसा कि आपने बताया कि टेक्नोलॉजी आ रही है, तस्वीरें बहुत ही शानदार मोबाइल ले रहे हैं, ऐसे में कई लाख रुपए के जो कैमरे हम लोगों पर, आप लोगों पर रहते हैं, तो क्या उसकी भविष्य में आवश्यकता रहेगी या वो समापन की ओर जाएगा?
नहीं, उनकी तो आवश्यकता रहेगी। वो जो काम कर सकते हैं वो मोबाइल या और कोई नहीं कर सकता। जो वो पिक्चर क्वालिटी और वो जो सारा सब कुछ दे रहे हैं वो मोबाइल किसी भी हालत में नहीं दे सकता कभी भी, चाहे कितना ही बढ़िया आ जाए वो।
तो तो ये लगातार जो कंपटीशन की होड़ है, आपाधापी मची है, जल्दी जल्दी फोटो भेजो, एक फोटो जर्नलिस्ट पर प्रेशर क्रिएट होता है, इवेंट के दौरान ही तस्वीरें मांगी जाती हैं। ऐसे में क्या जो फोटो जर्नलिस्ट हैं, जो नई पीढ़ी के फोटो जर्नलिस्ट आ रहे हैं, वो तो मोबाइल से ही काम चला रहे हैं, और जो कई दशकों तक काम कर चुके हैं, आप जैसे, हमारे जैसे और आदरणीय जैसे लोग, उनके लिए क्या करने की हमें आवश्यकता है जिससे हम अपने पदों पर और अपने स्थानों पर मजबूती से टिके रहें?
नहीं, उसके लिए तो यही है कि आप उसके अंदर भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें आती हैं जिससे आप इमीडिएट कैमरे की जो फोटोग्राफ है आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं मोबाइल के अंदर और आप उस फोटोग्राफ को भेज सकते हैं। उसमें भी मोबाइल के अंदर भी साइज़ आती है कि आपको किस साइज़ की फ़ोटोग्राफ भेजनी है, साइज़ छोटी साइज़ की भेजनी है या बड़ी साइज़ की भेजनी है, उसमें भी तीन चार ऑप्शंस आते हैं। तो आपको उससे जुड़ना पड़ेगा, वो किस तरीके से जाती है और किस तरीके से लोड होती है उसके अंदर। एक सिस्टम आता है डायरेक्ट ही लोड हो जाती है कैमरे से ही, एक आता है कि लीड के थ्रू आपको लोड करना पड़ता है मोबाइल के अंदर, और वाईफाई हो और नेट हो तो आप इमीडिएट वो फोटोग्राफ और वीडियो भेज सकते हैं आप आराम से।
आदरणीय, आप वीवीआईपी कवरेज अक्सर करते रहे हैं, कोई ऐसा जीवन का वाक्य हो जिसे आप फोटो जर्नलिस्ट और जो सैकड़ों हजारों श्रोता और दर्शक सुन रहे हैं उनसे साझा करें, अपने कार्य को कितने समर्पण से और आपने यहाँ तक पहुँचा, यहाँ तक आने के पीछे आपका क्या उद्देश्य रहा था?
मेरे पिताजी जयपुर में जर्नलिस्ट हैं, पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, और मैं वैसे तो फोटोग्राफी मैंने शुरू करी, सीखने की इच्छा उनसे जाहिर की थी कि मैं फ़ोटोग्राफी सीखना चाहता हूँ, लेकिन ये कोई मेरा वो नहीं था मकसद कि मैं फ़ोटोग्राफी सीखने के बाद प्रेस फोटोग्राफर ही बनूँ। लेकिन एक अचानक एक दौर आया जिसके अंदर मुझे लगा कि मुझे प्रेस फोटोग्राफी करनी चाहिए। वो था कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की डेथ हुई थी और उस समय मुझे कुछ पापा के ही मित्रों ने कहा कि तुम ये ये फोटोग्राफ हमारे को ला के दे दो, तो मैंने उनके कहने पर फोटोग्राफ खींच के ला के दी उनको और उनको पसंद आई और वो फोटोग्राफ मेरी पेपर में छपी।
तो वहाँ से मेरा शुरू हुआ, फिर इलेक्शन हुए, उसकी फोटोग्राफ रैलियाँ हुई, राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने, ये सारा सब कुछ हुआ। तो एक पेपर ने फिर मुझे पाँच छः महीने बाद मुझे अपने पे रोल्स पे भी रख लिया। फिर कुछ छः सात महीने बाद ही वहाँ से जयपुर से नवभारत टाइम शुरू हुआ, तो मैं उसके अंदर उसके अंदर मुझे सर्विस मिल गई। तब से मैं 1985 से टाइम्स ऑफ इंडिया से जुड़ा हुआ हूँ।
उस समय सर आपकी उम्र क्या रही होगी सर?
मेरी उम्र थी बीस बीस एक साल के करीब का था मैं उस समय।
आदरणीय पुरानी कहावतों में सुना है कि एक सफल पुरुष के पीछे महिला का हाथ है, तो कहाँ तक सच्चाई है इस बात में?
नहीं, वो तो रहता ही है। अगर घर का सपोर्ट नहीं मिले तो कोई भी आदमी आगे नहीं बढ़ सकता। हर जगह पे कैमरा ख़रीदना था तो भैया ने सपोर्ट करा, पापा ने सपोर्ट करा, और लोगों ने सबने सपोर्ट करा तो कैमरा ख़रीद पाए, क्योंकि उस समय कैमरे बहुत महँगे आते थे और सारी चीज़ होती थी। तो सारा धीरे धीरे, और अगर अब मैं असाइनमेंट पे जा रहा हूँ, रात को एक बजे भी फ़ोन आ गया तो आपको जाना पड़ता है, और ग्यारह बजे आप घर में आ रहे हैं, आके फ़ोटोग्राफ भेज रहे हैं। फ़ोटोग्राफ भेजने के बाद अब मिसेज घर में है तो उनको खाना भी खिलाना है रात को, मेरा वेट भी करना है, तो उनका सहयोग के बिना तो कुछ हो नहीं सकता। अब मुझे सुबह जल्दी जाना है छः बजे, तो छः बजे वो मेरे लिए नाश्ता भी बना के देंगी और ना लंच भी बना के देंगी मुझे, क्योंकि बाहर जा रहा हूँ मैं तो लंच भी देंगी वो, पता नहीं वहाँ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या स्थिति रहेगी, तो लंच भी दे बना के देंगी। तो घर के जो भी मेंबर हैं उनका अगर सहयोग नहीं मिलेगा आपको तो मैं समझता हूँ कि इस फील्ड में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहेगी काम करने में आपको। इसलिए घर का सहयोग तो मिल के बिना तो कुछ काम नहीं हो सकता।
घर का सहयोग। और कुछ कहना चाहते हैं सर आप अपने दर्शकों और श्रोताओं से?
मैं तो ये कहूँगा कि अच्छा काम करे और बढ़िया काम करे। जो भी फील्ड के अंदर जो भी चुनौतियाँ आ रही है उनसे अपने आप को उस चुनौतियों के लिए तैयार रखें और नई से नई जो भी चीज़ आ रही है उसको सीखने और करने के लिए तैयार रहें।
तो आप थे हमारे साथ आदरणीय Manoj Chhabra साहब, जो Times of India Lucknow edition में सीनियर फोटो जर्नलिस्ट हैं और लखनऊ ही नहीं पूरे देश में अपनी तस्वीरों का डंका मनवा चुके हैं। मैं हूं आपका अक्स निगार सहाफ़ी Manoj Aligadi. बहुत बहुत धन्यवाद।